हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel futureonlineclasses में। आज हम इस वीडियो में मिरर इमेज से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखेंगे जो कि एयरफोर्स वाई एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आशा करता हूं कि यह वीडियो आपको अच्छा लगेगा। तो चलते हैं इसके क्वेश्चन के ऊपर। फर्स्ट क्वेश्चन है, इलेक्ट्रिक का मिरर इमेज बताना है। मिरर जो है ये आपको यहाँ पर लगा हुआ है और इसका जो है बताना है कि मिरर इमेज क्या बनेगा। तो ऑप्शन आप चेक करेंगे तो जो इलेक्ट्रिक है इधर जाने के बाद जो है यहाँ पर आ जाएगा, मतलब ई जो है ये ऐसे आ जाएगा। तो इसका जो इलेक्ट्रिक इमेज बनेगा वो बनेगा ई, ई ऐसे होगा, एल हो जाएगा, फिर ई आ जाएगा, फिर आपको सी आ जाएगा, टी आ जाएगा, उसके बाद आर आएगा, फिर आई आ जाएगा, उसके बाद सी आ जाएगा। तो आप ऑप्शन में चेक कर ले कि इस टाइप का जो है इमेज बन रहा है, इसमें कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है। तो आप देख रहे हैं कि आपका ऑप्शन दो जो है मैच कर रहा है। इसका मतलब कि इस इलेक्ट्रिक का जो मिरर इमेज होगा ये ऑप्शन दो होगा। नेक्स्ट देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है रीजनिंग का मिरर इमेज बताना है और मिरर जो है फिर से यहीं पर लगा हुआ है, तो बताना है कि इसका मिरर इमेज क्या होगा। तो यह जो रीजनिंग है इधर आने के बाद यह पलट जाएगा, तो इसका जो मिरर इमेज बनेगा वह कुछ इस तरह बनेगा, जैसे मैं आपको बताता हूँ कर कर। जैसे कि जो आर इधर है तो आने के बाद आर ऐसे हो जाएगा, फिर यहाँ पर ई हो जाएगा, फिर ए हो जाएगा, फिर यहाँ पर एस हो जाएगा, फिर यहाँ पर ओ हो जाएगा, फिर यहाँ पर एन हो जाएगा, फिर यहाँ पर आई हो जाएगा, फिर यहाँ पर एन हो जाएगा और जी कुछ इस तरह बनेगा। मतलब आपको इस टाइप का जिस ऑप्शन में आपको दिख रहा है वही जो है रीजनिंग का मिरर इमेज है। तो इसका ऊपर देखेंगे आप ऑप्शन में तो आपको ऑप्शन टू मैच कर रहा है इस तरह का फिगर, तो इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन दो होगा। नेक्स्ट देखते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है ऑफ नन, ऑफ नन का जो है मिरर इमेज बताना है। इमेज जो है मिरर जो है यहीं पर लगा हुआ है, तो इसका मिरर इमेज यही होगा जिस तरह मैंने ऊपर आपको बताया कि यह जो है इधर आने के बाद पलट जाएगा, तो यह ऐसे बनेगा कुछ, ए हो जाएगा ऐसे, फिर एफ जो है आपका ऐसे हो जाएगा, फिर एन है तो एन जो है ऐसे हो जाएगा, सॉरी एन जो है ऐसे हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा, एन ऐसे होगा, फिर आपको जो है ए ऐसे हो जाएगा और फिर आपका जो एन है वो ऐसे हो जाएगा। मतलब इस टाइप का फिगर बनेगा। फिर से मैं आपको करके बता दूं, जो आपका अफनान का जो है मिरर इमेज बनेगा वो कुछ इस तरह बनेगा, ए ऐसे होगा, फिर एफ, फिर एन हो जाएगा कुछ इस तरह, फिर आपका ए हो जाएगा और फिर आपका एन ऐसे हो जाएगा। तो आप इस तरह का फिगर देख रहे हैं, जो ऑप्शन में होगा वही जो है आपका आंसर होगा। तो इसमें ऑप्शन वन आपको मैच कर रहा है, तो इसका आंसर जो है वो ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे तो नेक्स्ट इमेज में क्या है।
नेक्स्ट है आपको कंट्री का मिरर इमेज बताना है। तो कंट्री का मिरर इमेज जो बनेगा इधर आने के बाद वो पलटेगा, तो कंट्री का जो मिरर इमेज है वो कुछ इस तरह बनेगा। सी ऐसे हो जाएगा, पहला वहाँ सी सही डायरेक्शन में तो इधर अपोजिट डायरेक्शन में हो जाएगा, ओ हो जाएगा, फिर आपको जो है यू हो जाएगा, फिर आपका जो है एन हो जाएगा, फिर आपका टी इस तरह हो जाएगा, फिर आपका आर हो जाएगा और लास्ट में जो है आपका वाई हो जाएगा। तो आपका कंट्री का जो है यह वाला जो है मिरर इमेज बनेगा। तो आप ऑप्शन में देख रहे हैं कि आपका ऑप्शन टू जो है मैच कर रहा है, तो इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन दो होगा। नेक्स्ट देखते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है इलाहाबाद का जो है मिरर इमेज आपको बताना है। मिरर सब में जो है राइट साइड में ही लगा हुआ है, मतलब यहाँ पर जो है मिरर लगा हुआ है, तो फिर जो यहाँ पर ये बनेगा तो यह जो है अपोजिट डायरेक्शन में बनेगा, मतलब ए आपका ऐसे हो जाएगा, ए फिर एल हो जाएगा, डबल ए है तो फिर आपका ए है तो ए ऐसे हो जाएगा, अल्लाह फिर एच है तो एच इसी डायरेक्शन में रह जाएगा, फिर ए हो जाएगा, बी जो है तो अपोजिट हो जाएगा, फिर ए है तो ए अपोजिट हो जाएगा और डी भी है अपोजिट हो जाएगा। मतलब आपका जो है इलाहाबाद कुछ इस तरह का जो है मिरर इमेज बनेगा। तो आप ऑप्शन में मैच कर ले कि इस तरह का कौन सा फिगर है, तो आप ऑप्शन में देखेंगे कि आपका ऑप्शन थर्ड जो है मैच कर रहा है, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन थर्ड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है स्नैक्स है, स्नैक्स का जो है आपको मिरर इमेज बताना है और मिरर जो है आपका यहाँ पर लगा हुआ है, तो देखते हैं कैसे बनेगा। ये इधर आने के बाद जो है पलट जाएगा, मतलब अपोजिट हो जाएगा, तो एस ऐसे हो जाएगा, फिर आपका एन है तो एन ऐसे हो जाएगा, फिर आपका ए है तो ए ऐसे हो जाएगा, फिर सी भी आपका अपोजिट हो जाएगा और के है जो वो भी अपोजिट हो जाएगा। तो इस तरह का बनेगा स्नैक्स का मिरर इमेज। तो आप ऑप्शन में चेक करेंगे तो ऑप्शन में आपका ऑप्शन थर्ड जो है मैच कर रहा है, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन थर्ड है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है डिस्कवरी का जो है आपको मिरर इमेज बताना है। तो मिरर जो है राइट साइड में ही लगा हुआ है, तो यहाँ जो डिस्कवरी का बनेगा वो मिरर इमेज कुछ इस तरह का बनेगा, या अपोजिट डायरेक्शन में हो जाएगा। डी उधर सही से लिखा था तो यहाँ जो है डी ऐसे हो जाएगा, फिर आई हो जाएगा, फिर आपको एस हो जाएगा, फिर आपको सी हो जाएगा, फिर आपका ओ हो जाएगा, फिर आपको भी हो जाएगा, फिर आपका ई हो जाएगा, उसके बाद आपको आर हो जाएगा इस तरह कुछ, और वाई जो है इस तरह हो जाएगा। मतलब जो यह जो है डिस्कवरी का जो है अपोजिट, सॉरी अपोजिट है, बट इसको हम लोग मिरर इमेज कहते हैं। तो यह जो है इस तरह का बनेगा। तो आप ऑप्शन में चेक करेंगे तो आपका ऑप्शन जो है फोर है सही है, तो इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन फोर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है उर्दू का जो है आपको मिरर इमेज बताना है। मिरर जो है राइट साइड में ही लगा हुआ है, यहाँ पर मिरर लगा हुआ है, तो यहाँ पर जो उर्दू का बनेगा वह किस तरह का बनेगा फिगर, तो उर्दू जो है पलटेगा तो यू ऐसे हो जाएगा, फिर आपका आर हो जाएगा अपोजिट डायरेक्शन, फिर डी ऐसे हो जाएगा और फिर आपका यू हो जाएगा। तो इस तरह का फिगर आप देखेंगे कि कौन सा ऑप्शन में मैच कर रहा है। तो आप ध्यान से देखेंगे तो आपका ऑप्शन टू जो है मैच कर रहा है उर्दू, तो इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन दो हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन में जो है एग्जामिनेशन का जो है आपको मिरर इमेज बताना है और मिरर जो है राइट साइड में ही लगा हुआ है, तो इसका क्या होगा। तो एग्जामिनेशन का जो मिरर इमेज बनेगा कुछ इस तरह बनेगा, मैं आपको नीचे करके बताता हूँ। अपोजिट डायरेक्शन में ई हो जाएगा, फिर आपका एक्स उसी की तरह रहेगा, फिर आपका ए हो जाएगा, फिर आपका एम हो जाएगा, फिर आपका आई हो जाएगा, फिर आपका एन हो जाएगा, फिर आपका ए हो जाएगा, फिर टी हो जाएगा, आई हो जाएगा, ओ एन ओ होगा और फिर आपका जो है लास्ट वाला एन ऐसे हो जाएगा, एन आपका जो ये लास्ट वाला एन है ऐसे हो जाएगा। तो आप देखेंगे ऑप्शन में मैच करेंगे कि इस तरह का एग्जामिनेशन का जो मिरर इमेज बन रहा है वो आपको ऑप्शन ए जो है करेक्ट है, इस तरह का मिल रहा है। बाकी सब में देखेंगे कहीं ना कहीं त्रुटि दिया हुआ है तो ध्यान से देख लेंगे, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन में है जिग जैग। जिग जैग का जो है आपको मिरर इमेज बताना है और मिरर इमेज जो है आपको राइट साइड में लगा हुआ है, तो इसका जो बनेगा आ, मैं नीचे करके आपको बता देता हूँ कि जिग जैग का जो बनेगा, जेड जो है तो ऐसे जेड हो जाएगा, फिर आई आपका हो जाएगा, फिर आपका जी हो जाएगा, फिर आपका जेड हो जाएगा, फिर आपका ए हो जाएगा और फिर आपका जी हो जाएगा ऐसे। तो जिस फिगर में आप देख रहे हैं, जिस ऑप्शन में आपका इस टाइप का मिल रहा है, मतलब वही जो है जिगजैग का जो है सही मिरर इमेज है। तो आप ऑप्शन में चेक करेंगे तो आपका ऑप्शन थर्ड जो है सही है, तो इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन थर्ड हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है बजर। बजर का जो है आपको मिरर इमेज बताना है और मिरर जो है राइट साइड में लगा हुआ है, तो यह जो कुछ इस तरह का इसका फिगर बनेगा। बी जो है बी हो जाएगा ऐसे, फिर यू हो जाएगा, फिर जेड हो जाएगा, फिर जेड हो जाएगा, उसके बाद जो है ई हो जाएगा ऐसे, और फिर आपका आर जो है अपोजिट हो जाएगा। तो इस टाइप का जो है बजर का मिरर इमेज बनेगा। तो आप ऑप्शन में चेक करेंगे तो ऑप्शन में जो है आपका ऑप्शन ए जो है मैच कर रहा है, तो इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट है आपका साइंस का जो है मिरर इमेज बताना है और मिरर जो है राइट साइड में लगा हुआ है, तो साइंस का कुछ मिरर इमेज जो है इस तरह का बनेगा। मैं नीचे आपको बनाकर दिखाता हूँ। एस हो जाएगा ऐसे, सी हो जाएगा, फिर आई हो जाएगा, फिर ई हो जाएगा, फिर एन हो जाएगा, फिर आपका सी हो जाएगा और फिर आपका ई हो जाएगा। तो कुछ इस तरह का जो है साइंस का मिरर इमेज बनेगा। तो आप ऑप्शन में चेक करेंगे तो आपका ऑप्शन देखेंगे तो आपका ऑप्शन फोर जो है मैच कर रहा है, तो इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन फोर होगा। यह जो है एमबीए के एग्जाम 2005 एग्जाम में पूछा हुआ गया क्वेश्चन है, तो ध्यान से देखेंगे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है वंडर का जो है आपको मिरर इमेज बताना है और मिरर जो है राइट साइड में लगा हुआ है, तो इसका जो मिरर इमेज बनेगा वंडर का कुछ इस तरह का बनेगा। मैं आपको बनाकर दिखा देता हूँ। डब्ल्यू जो है यहाँ आ जाएगा, फिर ओ हो जाएगा, फिर एन हो जाएगा, फिर डी आ जाएगा और फिर जो है ई आ जाएगा और फिर आपका आर हो जाएगा। मतलब जो इस तरह का अगर आपको ऑप्शन में मिल रहा है वही जो है आपका वंडर का मिरर इमेज है, मतलब आपका ऑप्शन वन जो है मैच कर रहा है, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए है। नेक्स्ट देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वेस्टर्न का जो है मिरर इमेज बताना है। मिरर इमेज जो है राइट साइड में लगा हुआ है, तो इसका जो बनेगा वेस्टर्न का जो मिरर इमेज फिगर वो कुछ इस तरह का बनेगा। यहाँ डब्ल्यू हो जाएगा, फिर आपको जो है यहाँ पर ई हो जाएगा, फिर आपको एस हो जाएगा, फिर आपका टी हो जाएगा, फिर आपको यहाँ पर ई आ जाएगा और आर जो है आर अपोजिट हो जाएगा, एन बी जो है एन बी अपोजिट हो जाएगा, इस टाइप का। तो इस टाइप का जो है आपको ऑप्शन है मैच कर रहा है, मतलब वही जो है आपका वेस्टर्न का मिरर इमेज है, मतलब आपका ऑप्शन दो जो है मैच कर रहा है। आप ध्यान से देखेंगे तो आपका ऑप्शन दो मैच कर रहा है, तो इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन दो हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है यह। नेक्स्ट क्वेश्चन है माउथ का जो है आपको मिरर इमेज बताना है। तो यहाँ पर राइट साइड में ही मिरर लगा हुआ है, तो यह जो माउथ का बनेगा मिरर इमेज वह कुछ इस तरह का बनेगा। एम जो है यहाँ पर आ जाएगा, एम के बाद जो यू है यू ऐसे हो जाएगा, फिर यू जो है ऐसे हो जाएगा, फिर टी जो है टी अब खुद उसी तरह डायरेक्शन में रहेगा और एच जो है एच भी उसी डायरेक्शन में रहेगा, क्योंकि एच और टी का जो है और ओ का जो है मिरर इमेज सेम ही होता है, वो कोई चेंज नहीं होता है। तो इस टाइप का अगर आपको ऑप्शन में मिल रहा है, मतलब आपका जो माउथ है उस टाइप का जो है मिरर इमेज बनेगा, तो ऑप्शन में चेक करेंगे तो आपका ऑप्शन वन जो है मैच कर रहा है, मतलब इसका ऑप्शन वन जो है आंसर है। तो यह जो था टॉप फिफ्टीन क्वेश्चन था मिरर इमेज से, जो कि एयरफोर्स वाई एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो आप हमारे चैनल को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। Thank you for watching this video. Please like, share and subscribe my channel. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.